नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। जब जीवन में निराशा और हताशा घेरने लगे तो एक मजदूर से जीवन जीना सीखना चाहिए। उससे सीखना चाहिए कि हौसला क्या होता है और ऊर्जा क्या होती है। कोरोना के कारण महानगरों से पलायन कर मीलों लंबी यात्रा पैदल पार करने वाले ये नर नारायण प्रेरणा की अनूठी मिसाल हैं। लॉकडाउन के दौरान हमने हज़ारों तस्वीरें और वीडियो देखे। किसी में एक पिता अपने बच्चे को गोद में उठाया था तो किसी ने अपनी पत्नी को कंधों पर उठाया था। किसी माँ ने बीच राह में अपने बच्चे को जन्म दिया और फिर एक घंटे में ही अपनी मातृभूमि की ओर चल पड़ी। ये तो अपने बच्चे थे, तस्वीरें उनके विशाल हृदय की भी थी, जिसमें कई मजदूरों ने अपने पालतू जानवरों को भी अकेला नहीं छोड़ा था। अपने गोद में उठाए वो इन्हें अपने साथ ले गए। ये हारे नहीं, ना सफ़र की थकान से, ना मुश्किलों से। इतना ही नहीं, जब वो अपने घर पहुँचे तो उदास नहीं थे, नई ऊर्जा के साथ खड़े थे। आज हम आपको बुंदेलखंड के उन मजदूरों की कहानी सुना रहे हैं, जिन्होंने जीवन की नई मिसाल पेश की। शहर से लौटे इन मजदूरों ने पन्ना ज़िले से निकलने वाली घरार नदी को पुनर्जीवित कर दिया। ये नदी वही है जिसके पुनर्जीवित करने के लिए पिछले पंद्रह सालों में उत्तर प्रदेश सरकार ने करोड़ों रुपए खर्च किए थे, लेकिन नतीजा शून्य ही रहा। लेकिन पंजाब और हरियाणा से लौटे मजदूरों को जब मनरेगा में काम नहीं मिला तो उन्होंने अपनी प्राणदायिनी माँ घरार को पुनर्जीवित करने के लिए ठान लिया। क्या युवा, क्या महिलाएँ, सब नदी की खुदाई के काम में जुट गए, वो भी प्रशासन के सहयोग के बिना। उन्होंने नदी के किनारे ही अपना ठिकाना बना लिया, यहीं खाना बनाया, यहीं खाया। दो दिन की मेहनत से उन्होंने एक किलोमीटर तक विलुप्त हो चुकी इस नदी को खोद डाला। फिर जब जलधारा फूटी तो उनकी खुशी का भी ठिकाना नहीं रहा। ये तस्वीरें हमें बुंदेलखंड के वरिष्ठ पत्रकार नरेंद्र अर्जरिया ने भेजी हैं। उन्होंने बताया कि इसके पहले इस नदी को बचाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने दो दर्जन से अधिक चेक डैम बनाए थे, लेकिन रखरखाव सफाई के अभाव में ये नदी पूरी तरह सूख चुकी थी। गौरतलब है कि पन्ना जो इस नदी का उद्गम स्थल है वो बुंदेलखंड का एक भाग है, छोटा सा। बुंदेलखंड की ज़्यादातर धरती सूखी और पथरीली है। घरार नदी के जल पर आसपास के 40 गांव निर्भर करते थे। इसी के जल से लोग खेती बाड़ी करते आए थे और वाटर लेवल बढ़ाने में भी घरार नदी का महत्वपूर्ण योगदान है। ऐसे में ये नदी महत्वपूर्ण कितनी रही होगी क्षेत्र के लिए, ये सोचना मुश्किल बात नहीं है। लेकिन सरकार की सारी योजनाएं बेकार हो रही थी। इसमें शासन की लापरवाही भी शामिल हो सकती है। शायद नदी अपनी संतानों का इंतजार कर रही थी, वो अपने पुत्रों के हाथों ही उद्धार चाहती थी। आज ये नदी लहलहा रही है। मजदूरों ने एक बार फिर साबित कर दिया है उनकी मेहनत सोना है। वो चाहें तो क्या नहीं कर सकते। चिंता तो अब महानगरों को करनी है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।